हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज आप सभी के लिए तेरह इम्पोर्टेंट अपडेट्स मैं आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो ये सभी अपडेट्स आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। इन सभी छात्रों को प्रोमोट करने की उठी मांग, इन सभी छात्रों के एग्जाम अब होंगे ऑनलाइन। तो इसके अलावा जो भी अपडेट्स हैं यहाँ पे सभी की सभी अपडेट्स आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहली अपडेट से। तो ये रही हिमाचल में चौबीस घंटों में आए कोरोना के तिरानवे नए केस, एक सौ बत्तीस हुए ठीक, मंडी में बत्तीस, कांगड़ा में बाईस, चंबा में तेरह, शिमला में बारह, बिलासपुर में चार, कुल्लू में तीन, हमीरपुर में तीन, सोलन में दो, ऊना में दो। आज एक की मौत, कुल मृतकों की संख्या तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर, कुल संक्रमितों की संख्या दो लाख तीन हज़ार सात सौ उन्नीस, एक्टिव केस बारह सौ सात और अब तक जो है एक लाख निन्यानवे हज़ार उन्नीस हुए ठीक। तो यह है दोस्तों लेटेस्ट अपडेट अभी तक की कोविड नाइन्टीन की, ठीक है। और बाकी आप मेरे Telegram चैनल के ऊपर विजिट कर सकते हो। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates, उसके ऊपर मैं अपडेट्स देता रहता हूँ। और इसके अलावा जितने भी पीडीएफ वगैरह होते हैं वो भी मैं आपको Telegram के ऊपर प्रोवाइड करवा देता हूँ। जिन्होंने अभी तक नहीं किया है ज्वाइन, वो Telegram को ज्वाइन कर लें। Telegram के ऊपर आपको सर्च करना है Bharatupdates, ओके। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, डिपो में सरसों तेल दालों के बाद अब चीनी सस्ती करने की तैयारी। तो हिमाचल प्रदेश में मंडी संसदीय सीट और तीन विधानसभा उपचुनाव से पहले सरकार महंगाई को कम करने में जुट गई है। इसी कड़ी में डिपो में मिलने वाले सरसों तेल और दालों के बाद अब जो है चीनी के दाम कम करने की तैयारी है। चीनी के दाम प्रति किलो एक से दो रुपये तक कम किए जा सकते हैं। फिलहाल एपीएल गरीबी रेखा से ऊपर उपभोक्ताओं को तीस, जबकि बीपीएल गरीबी रेखा से नीचे परिवारों को उन्नीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से चीनी दी जा रही है। और एपीएल उपभोक्ताओं को तीस, बीपीएल को उन्नीस रुपये प्रति किलो मिल रही चीनी। तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, कोचिंग संस्थानों के ना खुलने से जेई और नीट की तैयारी नहीं कर पा रहे छात्र, संस्थानों का पचहत्तर फीसदी तक कारोबार चौपट, छात्रों को नहीं मिल रही कोचिंग सुविधा। जल्द खोले जाए कोचिंग संस्थान तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से मिलने गए कोचिंग संस्थानों के प्रतिनिधिमंडल में जो है यहाँ पे तेईस छात्रों समिति, इन सभी ने जो है ये शामिल रहे यहाँ पे, और इन्होंने सीएम से संस्थान खोलने और कोचिंग कक्षाएं शुरू करने का आग्रह किया है। बाजार खुल चुके हैं, बसें फुल ऑक्यूपेंसी के साथ चल रही हैं। इसके अलावा सरकारी और निजी कार्यालयों में भी सौ फीसदी कर्मचारी कर्मचारियों को बुला लिया है, लेकिन कोचिंग संस्थानों में अभी तक ऑफलाइन कक्षाएं शुरू नहीं हुई हैं। इस कारण कोचिंग संस्थानों का पचहत्तर फीसदी तक कारोबार प्रभावित हुआ है। छात्र ऑनलाइन पढ़ाई के लिए संस्थानों में प्रवेश लेने में रुचि नहीं दिखा रहे। कोचिंग संस्थानों में नौवीं से ग्यारहवीं तक के बैच में नाममात्र छात्रों ने ही प्रवेश लिया है। अभिभावक और छात्र ऑफलाइन कक्षाओं के लिए शुरू होने को लेकर पूछताछ कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे नीट और ये यहाँ पे लिखा है जेई ही नहीं, मैं आपको बताऊँ बहुत सारे यहाँ पे हिमाचल में भी छात्र हैं, स्टूडेंट्स हैं, जो कि कोचिंग लेते हैं, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो, है ना, चाहे वो एच पी एस एस सी के एग्ज़ाम हो, चाहे वो एच पी पुलिस का एग्ज़ाम हो, चाहे फॉरेस्ट गार्ड का हो, ठीक है, तो सभी के लिए ये कोचिंग कोचिंग ना खुलने से बहुत सारे छात्रों को परेशानी हो रही है, क्योंकि कुछ छात्र ऐसे होते हैं जो कोचिंग कोचिंग लेते ही हैं, है ना। ऐसा तो नहीं है कि सभी बिना कोचिंग के हो जाते हैं। तो कुछ साथ जो छात्र हैं जो कोचिंग लेते हैं उनको बहुत सारी समस्या, बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है कोचिंग संस्थानों के ना खुलने से। तो यहाँ पे कहा गया कि जल्द से जल्द कोचिंग संस्थान खोले जाएं। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा रवाना, शिमला पहुंचे नए राज्यपाल अर्लेकर, आज लेंगे शपथ। तो हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल रहे बंडारू दत्तात्रेय सोमवार को हरियाणा के लिए रवाना हो गए। नए राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर सोमवार शाम शिमला पहुंच गए हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और शहरी विकास मंत्री सुरेश भारद्वाज ने उनका स्वागत किया है। तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है। तो करंट अफेयर में क्वेश्चन आपको आ सकता है, आपको शायद पहले पता हो, बट ये भी ध्यान से रख लो याद कि अब हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल कौन है, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल में भारी बारिश ने मचाई तबाही, दस घर बहे, तीन की मौत, मुख्याध्यापक और एमबीबीएस छात्रा समेत बारह लोग लापता। धर्मशाला में तेईस साल बाद चौबीस घंटे में तीन सौ पचानवे मिलीमीटर बारिश, बोह घाटी में दबे हैं दस से ज़्यादा लोग, मौत की आशंका। तो इन इलाकों में कटा संपर्क, एक सौ चौरासी सड़कें बंद, एक एनएच भी ठप। तो सात जिलों में अगले अड़तालीस घंटों में भारी बारिश का अलर्ट यहाँ पे जारी हुआ है। और केंद्र सरकार ने हिमाचल सरकार से की बात, बचाव कार्य के लिए भेजी एनडीआरएफ की टीमें। दोस्तों यहाँ पर सभी बोल रहे थे कि बादल फटा है, बादल फटा है, बट यहाँ पे कहा है जो मौसम विज्ञान केंद्र है उन्होंने कहा है कि बादल नहीं फटा, भारी से भारी बारिश हुई, मतलब कि बहुत ज़्यादा बारिश हुई, इसके कारण जो है यहाँ पर ये नुकसान जो है यहाँ पे हुआ है। तो मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के निदेशक ने बताया कि धर्मशाला के मैकलोडगंज में बादल नहीं फटा है, भारी से भारी बारिश के कारण ज़्यादा नुकसान यहाँ पे हुआ है। एस एस पी कांगड़ा बोले बादल फटने की आशंका। तो ये कुछ तो लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे। प्रदेश सैलानियों से गुलजार, बिगड़े मौसम से सरकार चिंतित। तो ये दोस्तों आपको पता ही कल हुआ है ये धर्मशाला में, है ना, और अभी भी शायद वहाँ पे बचाव कार्य चला होगा। तो ये लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही, घुमक्कड़ी और तीर्थ यात्राएं ना रुकी तो कोरोना की तीसरी लहर होगी भयावह। भयावह। आईएमए की चेतावनी, लापरवाही की बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। बीते डेढ़ साल की जंग से लेनी होगी सीख। बीते डेढ़ वर्ष की जंग में हुए नुकसान से हमें सीख लेनी होगी। अधिक से अधिक लोगों को टीका लगाने और कोरोना सम्मत व्यवहार का सख्ती से पालन करने से तीसरी लहर का असर भी होगा कम। आईएमए सात दिन बाद फिर चालीस हज़ार से कम मिले मरीज।
तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, नीट 12 सितंबर को आज से आवेदन। दोस्तों देश भर के मेडिकल कॉलेजों में दाखिले की राष्ट्रीय योग्यता सह प्रवेश परीक्षा नीट 12 सितंबर को होगी। पहले ये परीक्षा 1 अगस्त को होनी थी, लेकिन कोरोना महामारी को देखते हुए इसे आगे बढ़ाया गया है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। ऐसा लग लगा जैसे ही जैसा एक ही जैसे एक ही पल में सब कुछ खत्म हो गया, होटल छोड़ भागे सैलानी। प्रत्यक्षदर्शी बोले मैक्लोडगंज में देखते ही देखते ताश के पत्तों की तरह तैरने लगी गाड़ियाँ। तो ये कुछ यहाँ पे दोस्तों देख लो किस तरह का ये है। भागसूनाग में नाला बंद होने के चलते सड़क पर आया मलबा और पानी कम होने का इंतजार करते रहे लोग। तो आफत की बारिश, तो ये पहली बार ही ऐसा हुआ होगा यहाँ। तो वैसे बारिश तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है, बट ऐसा मैंने तो कभी नहीं देखा था, ये पहली बार ऐसा हुआ है यहाँ पे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। धर्मशाला में टूटे बारिश के रिकॉर्ड। स्मार्ट सिटी धर्मशाला में जुलाई जुलाई के दौरान तेईस वर्ष बाद 24 घंटे के दौरान सबसे अधिक बारिश रिकॉर्ड हुई है। रविवार शाम साढ़े पाँच से सोमवार शाम साढ़े पाँच बजे तक, साढ़े पाँच से लेकर अच्छा पिछले दिन से लेकर अगले दिन तक धर्मशाला में तीन सौ पचानवे मिलीमीटर बारिश दर्ज की। रविवार शाम साढ़े पाँच, सोमवार सुबह साढ़े आठ बजे तक एक सौ चौरासी और सोमवार सुबह साढ़े आठ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक दो सौ ग्यारह मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड यहाँ पे हुई है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों बहुतकनीकी संस्थानों के छात्रों को भी प्रमोट करे प्रदेश सरकार, यहाँ पे ऐसी मांग जो है यहाँ पे उठाई है। किन्होंने उठाई है? राजकीय बहुतकनीकी महाविद्यालय बड़ू के छात्रों ने एसडीएम के माध्यम से उठाई मांग। तो राजकीय बहुतकनीकी महाविद्यालय बड़ू के विद्यार्थियों ने भी एचपीयू की तर्ज पर उन्हें प्रमोट करने की मांग उठाई है। तकनीकी शिक्षा बोर्ड से जुड़े ये छात्र भी ऑफलाइन परीक्षाओं के विरोध में उतर आए हैं। छात्रों ने सोमवार को एसडीएम हमीरपुर के माध्यम से प्रदेश सरकार को ज्ञापन भेजा है। ज्ञापन के माध्यम से इन छात्रों ने मांग उठाई है कि सरकार ऑफलाइन परीक्षाएं आयोजित करवाने के निर्णय को वापस ले। यदि निर्णय वापस नहीं लिया जाता है तो प्रदेश भर में तकनीकी शिक्षा से जुड़े छात्र इसका विरोध करेंगे। तो ये लेटेस्ट दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ये आप देख लो। बहुतकनीकी जैसे कि पॉलिटेक्निक हो गया, ठीक है, वो होते हैं बहुतकनीकी में, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। आंगनबाड़ी में भरे जाएंगे बारह पद, नौ अगस्त को होंगे साक्षात्कार। तो भोरंज में विभाग ने सात अगस्त तक मांगे आवेदन, इक्कीस से पैंतालीस वर्ष तक की पात्र महिलाएं करें आवेदन। दोस्तों पूरा आप यहाँ पे देख लेना किस तरह से क्या क्या चीज़ें जो है इन्होंने मांगी हुई हैं। ये थोड़ा और जूम कर देता हूँ यहाँ पे, या आप खुद ही पता कर लेना वहाँ पे भोरंज में जो भी हैं कि वहीं पर भर जाएंगी ये।
ठीक, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। प्रतियोगी परीक्षाओं की कोचिंग के लिए मिलेंगे एक लाख चौबीस तक करें आवेदन। स्कूल कॉलेज के 500 विद्यार्थियों को मिलेगी वित्तीय सहायता। दोस्तों ये ऑफलाइन या ऑनलाइन कोचिंग लेने के लिए एक लाख की वित्तीय सहायता यहाँ पे दी जाएगी। ठीक है, तो इसके लिए क्राइटेरिया पढ़ लो, क्या क्राइटेरिया है यहाँ पे। ओके, तो ये कुछ है यहाँ पे। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। यूजी अंतिम वर्ष को छोड़ सभी कक्षाओं के ऑनलाइन परीक्षाएं लेगा तकनीकी विश्वविद्यालय। दोस्तों बात हो रही है एचपीटीयू की, हिमाचल प्रदेश टेक्निकल हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी की यहाँ पे बात हो रही है। तो यूजी फाइनल के जो एग्ज़ाम है, ठीक है, उनको छोड़कर सभी जितनी भी क्लासेज हैं उनकी ऑनलाइन परीक्षाएं लेगा एचपीटीयू। तो यूजी ये फैसला जो है विश्वविद्यालय की बैठक में ये फैसला जो है लिया है। सभी स्नातक कक्षाओं के प्रैक्टिकल ऑफलाइन ही लेगा प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय। तो हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय ने कोरोना काल में हुए विद्यार्थियों को राहत देते हुए स्नातक कक्षाओं के अंतिम सत्र के अलावा सभी सत्रों की ऑनलाइन परीक्षाएं करवाने का फैसला लिया है। सोमवार को तकनीकी विश्वविद्यालय परिसर जुडूही में कुलपति प्रोफेसर एस बी बंसल की अध्यक्षता में हुई विभिन्न सरकारी और निजी शिक्षण संस्थानों के निदेशकों, प्राचार्यों की बैठक में ही फैसला लिया गया है। तो अभी दोस्तों इनके सभी के एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होंगे, ठीक है, और जो फाइनल ईयर वाले हैं उनके एग्ज़ाम ऑफलाइन ही होंगे। ठीक है, बाकी प्रैक्टिकल जो है आपके ऑफलाइन ही होंगे। ठीक है, और हाँ, यहाँ पे अगर कोई नेटवर्क की वजह से कोई परीक्षा अगर नहीं दे पाएगा तो उसे एक दो माह के अंदर एक बार फिर ऑफलाइन परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा। इसके अलावा अगर कोई विद्यार्थी ऑनलाइन परीक्षा के मूल्यांकन से संतुष्ट नहीं होगा तो ऐसे विद्यार्थियों को भी एक बार ऑफलाइन माध्यम से परीक्षा देने का अवसर देने की व्यवस्था रहेगी। ठीक है, तो ये दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है यहाँ पे। तो यही थी दोस्तों आज की लेटेस्ट अपडेट्स। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर, और यहाँ पे देख लेते हैं पहले कुछ रहा तो नहीं है, नहीं हो गया। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.